Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर नारियल तेल के साथ विटामिन ई कैप्सूल मिलाकर लगाने के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम नारियल तेल के साथ विटामिन ई कैप्सूल मिलाकर लगाने के कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं इसके बारे में बात करते हैं। नारियल तेल में कैल्शियम, मैग्नीशियम और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इसके साथ विटामिन ई कैप्सूल को मिक्स करके लगाने से कई तरह की समस्याएँ दूर होती हैं। इसके इस्तेमाल से स्किन के साथ-साथ बालों को भी फ़ायदा मिलता है। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि बालों की ग्रोथ होगी डबल। विटामिन ई में कई ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो बालों की ग्रोथ के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। इसे नारियल के तेल के साथ मिलाकर लगाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ साथ नारियल तेल के साथ विटामिन ई कैप्सूल लगाने से स्किन के डैमेज सेल्स रिपेयर होते हैं। इससे त्वचा की बनावट में भी सुधार आता है। विटामिन ई और नारियल तेल में नेचुरल मॉइस्चराइजिंग गुण पाए जाते हैं जो ड्राई स्किन से राहत दिलाते हैं। इसके अलावा इन दोनों चीज़ों को एक साथ मिलाकर लगाने से बढ़ती उम्र के लक्षण कम होते हैं। इससे त्वचा में कसाव आता है और फाइन लाइंस कम होती हैं। और अगर आप झड़ते बालों की समस्या से परेशान हैं तो विटामिन ई के साथ नारियल तेल लगाना आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। और विटामिन ई और नारियल तेल का मिश्रण चेहरे त्वचा की रंगत में सुधार करने में मदद करता है। इसके लगातार इस्तेमाल से पिगमेंटेशन कम होती है। इसके साथ साथ विटामिन ई और नारियल तेल चेहरे पर लगाने से एक्ने की समस्या दूर होती है। इससे स्किन गहराई से क्लीन होती है। विटामिन ई स्किन से दाग धब्बे और झाइयों को हटाकर स्किन को गोरा और टाइट बनाता है। विटामिन ई त्वचा के लिए बहुत उपयोगी होता है। यह त्वचा को निखारता है, झुर्रियों और उम्र के निशानों को कम करने में काफ़ी मदद करता है और स्किन को स्मूथ और हेल्दी बनाता है। इसके कुछ ही दिन के इस्तेमाल से आपकी स्किन जवां दिखाई देने लग जाएगी। तो आइए हम बात करते हैं अब ग्लो बढ़ाने के लिए कैसे प्रयोग करें विटामिन ई और नारियल तेल का। सबसे पहले तो अपने चेहरे के मेकअप को साफ़ कर लें और फेस वॉश से धो लें। फिर चेहरे को पोंछकर स्किन को सुखा लें। अब विटामिन ई ऑयल लेकर दो बूंद नारियल तेल की मिक्स करें। अब इसे हथेलियों पर थोड़ी देर के लिए रगड़ें और चेहरे पर कोने पर कोने कोने पर लगाएं। तेल से अच्छी तरह से चेहरे की मसाज करें। आप चाहें तो इसे 20 मिनट के लिए चेहरे पर लगा रहने दें या फिर सुबह उठकर धो लें।
विटामिन ई तेल का उपयोग रात भर के लिए लगाने से चेहरे पर एंटी एजिंग का काम करता है। यह गाढ़ा होता है, इसलिए इसे सोने से पहले लगाना सबसे अच्छा है ताकि यह पूरी तरह से त्वचा में अवशोषित हो सके और अपना कमाल दिखा सके। इसे सुबह लगाने से बचना चाहिए क्योंकि यह तेल गाढ़ा होता है, इसलिए इसे सुबह लगाने से बचें। इसे लगाकर चेहरे पर मेकअप करना या सीरम लगाना आपके लिए परेशानी पैदा कर सकता है। इससे स्किन बेहद ऑयली हो सकती है। आप चाहें तो नारियल तेल और विटामिन ई का मिश्रण फटे सूखे होठों से छुटकारा पाने के लिए आप विटामिन ई का यूज़ कर सकते हैं। इससे स्किन दोबारा रिपेयर होती है और नरम स्किन ऊपर आती है। यह फटे होठों की वजह से होने वाले दर्द से भी छुटकारा दिलाता है। इसे लगाना हो तो सोने से पहले इसका उपयोग करें।